इस वीडियो के अंदर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो psychopharmacological एजेंट और उसके साथ साथ tranquillizers है। Tranquillizers मेन टॉपिक है। इससे पहले tranquillizers समझने से पहले psychopharmacological एजेंट हम इसको एक्सप्लेन करेंगे, कितने टाइप के psychopharmacological एजेंट पॉसिबल है उसको यहाँ एक्सप्लेन करेंगे, उसके क्लासिफिकेशन और उसके साथ साथ इसके tranquillizers क्या होता है उसको एक्सप्लेन करेंगे, उसका क्लासिफिकेशन एक्सप्लेन करेंगे, साइको tranquillizers का क्लासिफिकेशन। और उसके बाद सेकंड पार्ट के अंदर, इसी वीडियो के बाद सेकंड पार्ट के अंदर हम डिफरेंट ड्रग्स हैं जो ट्रैंक्विलाइज़र से रिलेटेड है, वो ड्रग्स, उसके स्ट्रक्चर्स हैं, उसके केमिकल नेम है, उसका यूजेज है, उसका डोसेज फॉर्म है, हम उसको एक्सप्लेन करेंगे। और इससे पहले जब हम इसको डिस्कस करेंगे psychopharmacological एजेंट, तो psychopharmacological एजेंट हम ऐसी ड्रग्स को बोलेंगे जो हमारे ब्रेन से रिलेटेड डिफरेंट कंडीशंस हैं और डिफरेंट इलनेसेस हैं, उसके ट्रीटमेंट में जो एजेंट यूज़ करते हैं उसको psychopharmacological एजेंट हम कंसीडर कर सकते हैं। तो इस तरीके से सिंपल वे में हम बोल सकते हैं the drug which are use in various mental illnesses, the drug which are use in various mental illness illnesses, वो ड्रग जो ब्रेन से रिलेटेड और मेंटल से रिलेटेड डिफरेंट इलनेसेस हैं उसके ट्रीटमेंट में जो ड्रग यूज़ होते हैं, मेंटल डिसऑर्डर्स जिसको बोल सकते हैं, उसके ट्रीटमेंट में जो ड्रग्स यूज़ कर सकते हैं उसको हम psychopharmacological agent, the drug which are use in various mental illnesses are known as psychopharmacological agent, या इसको साइकोट्रोपिक एजेंट भी बोलते हैं। तो सिंपल वे में अगर पूछा what are psychopharmacological agent and classify psychopharmacological agent, तो सिंपल वे में हम बोल सकते हैं the drug which are use in the treatment of various mental illnesses are known as psychopharmacological agent और साइकोट्रोपिक एजेंट। अब ब्रेन से रिलेटेड और मेंटल डिसऑर्डर से रिलेटेड जितने इलनेसेस हैं, इसमें एक कंडीशन जो है वो हाइपर एक्टिव कंडीशन है, जो जिसको स्किज़ोफ्रेनिया बोलते हैं। तो ऐसी ये कंडीशन है साइकोटिक कंडीशन जिसको बोल सकते हैं। तो हाइपर एक्टिव कंडीशन जिसमें पेशेंट जो है वो किसी सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाता, वो इमीडिएटली रिएक्ट करता है, एजिटेट होता है, एक्साइट एक्साइट हो जाता है और किसी भी किसी भी चीज़ का, किसी भी सिचुएशन का एक डिफरेंट मीनिंग निकाल के उसके अगेंस्ट में वो बिहेवियर करता है। कोई अगर अच्छी कोई अच्छी बात भी है उसका नेगेटिव थिंकिंग के साथ में, नेगेटिव सोच के साथ में उसको अपने लिए वो ऐसा समझता है कि ये मेरे लिए नुकसान का ज़रिया है, उस पर वो इमीडिएटली रिएक्ट करता है और जिसकी वजह से जो सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाता, इसके अंदर बिहेवियर बिहेवियर चेंजेस आते हैं, तो बिहेवियर के अकॉर्डिंग उसके चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। सोसाइटी के साथ अपने को एडजस्ट नहीं कर पाता, सिचुएशन के साथ अपने को एडजस्ट नहीं कर पाता, तो ऐसी सिचुएशन एक अलग सिचुएशन है, हाइपर एक्टिव सिचुएशन है, उसमें जो ड्रग यूज़ कर सकते हैं उसको antipsychotic drug, antipsychotic agent बोल सकते हैं, या न्यूरोलेप्टिक एजेंट या major tranquillizers बोलते हैं, या साइकोलेप्टिक एजेंट या antidchezophrenic agents. ये हम ऐसी सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं। कुछ इससे थोड़ी कम कंडीशन रहती है कि पर्सन जो तो नॉर्मल रहता है, लेकिन थोड़े से सिचुएशन पे एकदम एंजाइटिक कंडीशन डेवलप हो जाती है, एंजाइटिक कंडीशन डेवलप हो जाती है, एकदम आदमी इमीडिएट उसको रिएक्ट करता है, एंजाइटिक कंडीशन जिसको बोलते हैं, उसके लिए जो ड्रग यूज़ करते हैं वो एंटी एंजाइटिक ड्रग है, एंजोलाइटिक जिसको बोलते हैं, और ये minor tranquillizers के अंदर आता है। और तीसरा जो कंडीशन है, जो कोई शॉक लग गया या कोई एक्सीडेंट हो गया या कुछ ऐसी सिचुएशन डेवलप हो गई, तो वो कंडीशन को वो सोचता है और किसी से बातचीत और किसी से वो नहीं करता, डिप्रेशन जिसको बोलते हैं। तो डिप्रेशन को हैंडल करने वाला एक अलग सिचुएशन होती है। तो डिप्रेशन के हैंडल करने के लिए जो ड्रग यूज़ होते हैं एंटी डिप्रेशन ड्रग है, जिसको थाइमोलेप्टिक भी बोलते हैं, एंटीमैनिक भी बोलते हैं। ऐसे ही कुछ ड्रग ऐसी रहती है जो हमारे ब्रेन के फंक्शन को स्टिमुलेट करती है, साइकोमोटर स्टिमुलेंट जिसको बोलते हैं, साइको स्टिमुलेंट भी बोलते हैं। साइकिक कंडीशन को अगर वो डिप्रेशन में चला गया तो उसको नॉर्मल लाने के लिए हम वो ड्रग यूज़ करते हैं, साइकोमोटर स्टिमुलेंट। और कुछ ड्रग ऐसी रहती है जो साइकिक कंडीशन से सिमिलर कंडीशन को डेवलप करती है, जिसको साइकोमिमेटिक ड्रग बोलते हैं, साइकोटोमिमेटिक ड्रग या हेलुसिनोजेंस बोलते हैं या साइकोडिस्लेप्टिक ड्रग बोलते हैं। तो ये ये किसी ऐसा समझे कि वो किसी ड्रग का साइड इफ़ेक्ट है जो साइकिक कंडीशन जिसकी वजह से डेवलप हो जाती है। तो psychopharmacological एजेंट को हम एक सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। The drug which are use in the treatment of various mental illnesses, The drug which are used in the treatment of various mental illnesses uh, are, are known as psychopharmacological agent or psychotropic agent. This psychopharmacological agent may be classified into five main group. ये psychopharmacological agent जो है फाइव मेन ग्रुप में हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। एक तो psycho antipsychotic agent, antipsychotic agent है, तो ये antipsychotic एजेंट है जिसको एंटी स्किज़ोफ्रेनिक एजेंट भी बोलते हैं, और इसका एग्जाम्पल जैसे क्लोरप्रोमाजीन है, हेलोपेरिडॉल है, और जिसको major tranquillizers भी बोलते हैं, एंटीसाइकोटिक एजेंट भी बोलते हैं, एंटी स्किज़ोफ्रेनिक एजेंट भी बोलते हैं, major tranquillizers भी बोलते हैं, और साइकोलेप्टिक एजेंट भी इसको आ, बोलते हैं। ये चारों, ये सारे टर्म्स जो मीनिंग है एक ही मीनिंग है, जिसका एग्जांपल्स क्लोरप्रोमाजीन है या हेलोपेरिडॉल है। दूसरा minor tranquillizers, anti anxietic drug, जिसमें minor tranquillizers हैं जिसकी एंटी एंजाइटी और एंजियोलाइटिक भी बोलते हैं, एंजियोलाइटिक भी बोलते हैं, या इसको minor tranquillizers बोलते हैं, minor tranquillizers भी बोलते हैं, जिसका एग्जांपल डायजेपाम हम दे सकते हैं। डायजेपाम फिनोथाइजिन कैटेगरी के जो बेंज बेंज कैटेगरी के जो ड्रग है हम उसको उसमें कंसिडर कर सकते हैं डायजेपाम। ऐसी एंटी डिप्रेसेंट ड्रग जिसको थाइमोलेप्टिक भी बोलते हैं, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग जो डिप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए जो ड्रग यूज़ करते हैं उसको एंटी डिप्रेसेंट ड्रग जिसको थाइमोलेप्टिक भी बोलते हैं, जिसका एग्जाम्पल इमिप्रामीन है, इमिट्रिप्टिलीन है, इमिट्रिप, इमिप्रामीन है, एमिट्रिप्टिलीन है, नॉरट्रिप्टिलीन है, ये एग्जाम्पल हम इसके लिख सकते हैं। ऐसी साइकोमोटर स्टिमुलेंट या साइको स्टिमुलेंट जो हमारी साइकिक कंडीशन को स्टिमुलेट करती है, अगर पेशेंट कोई डिप्रेशन में है तो उसको नॉर्मलाइज करने के लिए कुछ एजेंट यूज़ कर सकते हैं, जैसे कैफीन है, थियोफाइलिन है, ये एग्जाम्पल हम इसमें लिख सकते हैं। ऐसे ही साइको, साइकोमेमेटिक ड्रग या हेलो, हेलुसिनोजेंस करके, हेलुसिनोजेंस हैं, ये इसके अंदर आता है। या साइकोडिसलेप्टिक जो नॉर्मल पेशेंट है और नॉर्मल मेंटल कंडीशन है, ये इसको चेंज करके साइकिक कंडीशन डेवलप कर देती है। ये ड्रग ऐसी है जो नॉर्मल मेंटल कंडीशन को चेंज करके साइकिक कंडीशन पेशेंट के अंदर डेवलप कर देती है। जो ये ऐसा समझे कि ये लिसर्जिक एसिड डाइएथाइलामाइड ये ड्रग है जो साइकिक कंडीशन किसी भी पेशेंट के अंदर डेवलप कर देती है। तो इस तरीके से हम psychopharmacological एजेंट या साइकोट्रोपिक एजेंट को डिवाइड कर सकते हैं। अगर अक्सर ये कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा है, what are psychopharmacological agent, classify psychopharmacological agent with example, कि साइको, psychopharmacological एजेंट क्या है या साइकोट्रोपिक एजेंट क्या है, उसको एग्जाम्पल्स के साथ क्लासीफाई करो। तो इसमें हमसे प-, प-, फाइव मेन ग्रुप में इसको क्लासीफाई कर सकते हैं, antipsychotic agent, anti anxiety और एंजियोलाइटिक ड्रग, ऐसे ही एंटी डिप्रेसेंट और thymoleptic drug, psychomotor stimulant, psycho stimulant drug और साइकोटोमेमे-, साइकोमेमेटिक ड्रग या हेलुसिनोजेंस तो या साइकोडिसलेप्टिक। तो इस तरीके से एग्जांपल्स के साथ हम इसको, अ, लिख सकते हैं। अब इसके बाद हम इस चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे। ये अगर क्वेश्चन पूछा तो यहाँ इजीली इस क्वेश्चन को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं। इसके बाद हम जो, अ, डिफाइन करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, वो tranquillizers हैं। Tranquillizers हमने जैसे अभी बताया कि कुछ कंडीशंस ऐसी हो जाती है कि पेशेंट जो है वो हाइपर एक्टिव हो जाता है, तो उसको नॉर्मल कंडीशन में डेवलप करना है। हाइपर एक्टिव हो जाता है, सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाता और उसका फास्ट रिएक्शन और ऐसा रिएक्शन, एबनॉर्मल रिएक्शन वो पेशेंट प्रोड्यूस करता है। जैसे अगर कोई पेशेंट पत्थर मारना शुरू करता है, कोई चीज़ तोड़ना शुरू कर देता है, कोई चीज़ फेंकना शुरू करता है, ज़ोर से चिल्लाना शुरू करता है और ऐसा, ऐसे बिहेवियर वो शो करता है, सिचुएशन को समझने से पहले ही वो एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करता है। तो ऐसे पेशेंट को ट्रीट करने के लिए जो ड्रग यूज़ करते हैं उसको tranquillizers बोलते हैं। antidchezophrenic agents भी इसको बोलते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिखा major tranquillizers है तो एंटीसाइकोटिक ड्रग है। तो यहाँ हम इसको सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं कि tranquillizers क्या है। Tranquillizers क्या है, तो tranquillizers को एक्सप्लेन करने के लिए tranquillizers are anti psychotic drug. ये एक एंटीसाइकोटिक ड्रग है which induce a mental state.
जो ऐसी मेंटल कंडीशन को प्रोड्यूस करेगी which induce a mental state free from agitation, excitement and anxiety, free from agitation, excitement and anxiety. कि ये वो ड्रग है और ये, ये वो कंपाउंड्स हैं जो ऐसी मेंटल कंडीशन को प्रोड्यूस करेगी जो एजिटेशन से, एक्साइटमेंट से और एंजाइटी से फ्री है और एग्रेसिवनेस से फ्री है। कि ये वो ड्रग है जो ऐसी मेंटल कंडीशन को, ऐसी मेंटल स्टेट को प्रोड्यूस करेगी जो एजिटेशन से फ्री है, एक्साइटमेंट से फ्री है, एग्रेसिवनेस से फ्री, फ्री है। एक्साइटमेंट, एजिटेशन क्या है कि किसी सिचुएशन को देखकर उसके लिए कोई चीज़ तोड़ना, मारना, फेंकना, ये करना, ये एजिटेशन है। एक्साइटमेंट किसी चीज़ को हाइपर एक्टिव हो जाना और फास्ट रिएक्ट कर देना उसके, वो एक्साइटमेंट है। एग्रेसिव होना, ये भी एक बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, एग्रेसिव होना, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, ये कंडीशन है। ये सारी कंडीशन को, ये ऐसी मेंटल कंडीशन से, एक्साइटमेंट से पेशेंट को फ्री करना, एक्साइटमेंट से, एजिटेशन से, एग्रेसिवनेस से पेशेंट को फ्री करना और पेशेंट को काम एंड पीसफुल करना, and render the patient calm and peaceful are known as tranquillizers. तो हम बोल सकते हैं कि tranquilizers को सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। These are the antipsychotic agent, these are the antipsychotic agent which induce a mental state, which induce a mental state free from agitation, excitement and aggressiveness and keep the patient calm and peaceful. और पेशेंट को काम एंड पीसफुल यानी ठंडा रखती है, नॉर्मल रखती है और पीसफुल रखती है, उसको बोलते हैं tranquilizers. तो यहाँ फिर इसको हम इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं कि tranquilizers are the antipsychotic drug which induce a mental state free from agitation, excitement and aggressiveness and keep the patient and renders the patient भी लिख सकते हैं, and renders the patient calm and peaceful, and renders the patient calm and peaceful. तो यहाँ इस तरीके से हम tranquilizers को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि tranquilizers are antipsychotic drug, tranquilizers are anti schizophrenic भी बोल सकते हैं या tranquilizers भी बोल सकते हैं। Tranquilizers are antipsychotic drug which induce a mental state free from agitation, excitement and aggressiveness and renders the patient calm and peaceful. इस तरीके से हम उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अब इसके बाद हम इसका क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो इसको जो दो मेन ग्रुप में क्लासीफाई कर सकते हैं, major tranquillizers and minor tranquillizers, major tranquillizers and minor tranquillizers के इसको tranquilizers को दो उसमें क्लासीफाई कर सकते हैं, major tranquilizers और minor tranquillizer, major tranquillizers and minor tranquillizer. Major tranquillizers हैं, इसको नाइन ग्रुप में क्लासीफाई किया है। इसको किसी बुक में फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन भी करके भी क्लासीफाई किया है और हम उसको आगे देखेंगे। तो ये major tranquillizers and minor tranquillizers. Major tranquillizers को नाइन ग्रुप में क्लासीफाई किया है, नाइन सब ग्रुप में। एक तो phenothiazine derivative, phenothiazine derivative, beauty butyrophenone derivative, thioxanthene derivative, dibenzo oxazepine derivative, dibenzo oxazepine derivative, dibenzodiazepine derivative, thin benzodiazepine derivative and benz isoxazole derivative, benz isoxazole derivative, diphenyl butyl piperidine derivative and last में मिसलेनियस है। इस तरीके से मेजर tranquillizers को नाइन सब ग्रुप में क्लासीफाई किया है। Phenothiazine derivative, butyrophenone derivative, thioxanthene derivative, dibenzo oxazepine derivative, dibenzodiazepine derivative, thin benzodiazepine derivative and benz isoxazole isoxazole derivative. इस तरीके से इसको क्लासीफाई किया। उसके बाद minor tranquillizers को तीन सब ग्रुप में क्लासीफाई किया। बेंजोडाइजेपिन है, प्रोपेन डायोन है और उसके बाद एक मिसेलेनियस है। एक है बेंजोडाइजेपिन है, प्रोपेन डायोन है और मिसेलेनियस है। इस तरीके से इसको minor tranquillizers को तीन सब ग्रुप में क्लासीफाई किया। एग्जाम्पल्स के साथ हम देख सकते हैं फिनोथायाजीन के अंदर क्लोरप्रोमाजीन, प्रोमाजीन, प्रोक्लोरपेराजीन, ट्राइफ्लोपेराजीन, ये सारे एग्जाम्पल्स हम लिख सकते हैं। क्लो क्लोरप्रोमाजीन, प्रोमाजीन, प्रोक्लोरपेराजीन, ये एग्जाम्पल हम लिख सकते हैं फिनोथायाजीन डेरिवेटिव के अंदर में। अब ब्यूटीरोफिनोन डेरिवेटिव में हेलोपेरिडोल, ट्राइपेरिडोल, ब्यूटीरोफिनोन में हेलोपेरिडोल, ट्राइपेरिडोल, थायोजेंथीन में थायोजेंथीन में थायोथिक्सिन है और क्लोरप्रोथिक्सिन है, थायोथिक्सिन है, क्लोरप्रोथिक्सिन है। ऐसे ही डायबेंजो ऑक्साजेपिन है, डायबेंजो ऑक्साजीन है, लॉक्सापिन है। ऐसे ही डायबेंजो डायजेपिन के क्लोजापिन है, क्लोजापिन है। ऐसे ही तीन बेंजोडाइजेपिन में ओलेंजेपिन है, तीन बेंजोडाइजेपिन में ओलेंजेपिन है। बेंसाइसोक्साजोल में रेस्पिरिडोन है, रेस्पिरिडोन है। ऐसे ही डाइफिनाइल ब्यूटिल पाइपरिडीन में पीमोजिड है, पीमोजिड है। ऐसे ही minor tranquillizers को हम देखेंगे। minor tranquillizer बेंजोडाइजेपिन है, जिसमें डाइजेपाम है, लोराजेपाम है, टेमाजेपाम है, ये ये ड्रग इसके अंदर है। प्रोपेन डायोन में मैप्रोबामेट है, मैप्रोबामेट, ये एग्जाम्पल्स हम इसके अंदर लिख सकते हैं। ऐसे ही मिसलेनियस में hydroxy lithium carba carbonate, hydroxy lithium carbonate, ये एग्जाम्पल्स हम इसके अंदर लिख सकते हैं। इस तरीके से हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं कि tranquillizers को दो ग्रुप में क्लासीफाई किया, major tranquillizers and minor tranquillizers according to the their chemical structure.
केमिकल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग उसको दो ग्रुप में क्लासीफाई किया। एक तो यूजेस के अकॉर्डिंग major tranquillizers और minor tranquillizer, और उसके केमिकल स्ट्रक्चर के अंदर मेजर को हमने नाइन सब ग्रुप में क्लासीफाई क्लासीफाई किया, माइनर को तीन सब ग्रुप में क्लासीफाई किया। अभी जो हमने देखा इस तरीके से हम इसका क्लासिफिकेशन लिख सकते हैं। अब इसके बाद जो कंपाउंड्स हैं जिसके स्ट्रक्चर्स हैं और स्ट्रक्चर के साथ साथ उनके केमिकल नेम है, ब्रांड नेम है, यूजेज है, हम उसको इसको देखेंगे। तो इस तरीके से हम psychopharmacological agent को डिफाइन कर सकते हैं। एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछता है what are psychopharmacological agent, classify psychopharmacological agent with example. उसके साथ साथ what are tranquillizers and explain the tranquillizers and classify tranquillizers with example. तो इस तरीके से हम उसको आ, सारी चीज़ों को कवर कर सकते हैं।